Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari और आप देख रहे हैं Doctor Khari. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Harpagophytum दवाई के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये किन डिजीज़ में, किन बीमारियों में और किन सिम्टम्स में पेशेंट को दी जाती है, इसके लेने का सही तरीका क्या होता है। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें। मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे लिया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, इस दवाई के अंदर दो प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लामेटरी। तो ये दवाई सूजन को कम करती है, दर्द को कम करती है। इसे हम जोड़ों के दर्द में दे सकते हैं या घुटने के दर्द में दे सकते हैं, हड्डियों के दर्द में दे सकते हैं या जॉइंट इन्फ्लामेशन में दे सकते हैं। ये दवाई हिप और लोअर बैक पेन में भी दी जाती है। इसके हम और सिम्टम्स की बात करें तो मस्कुलर पेन यानी मांसपेशियों के दर्द में भी ये दवाई दी जाती है। सूजन को कम करती है, दर्द को कम करती है। टेंडन्स में अगर पेशेंट को स्वेलिंग आ रही है जिसके कारण पेशेंट को दर्द का सामना करना पड़ रहा है, तो टेंडन्स के स्वेलिंग को भी ये दवाई ठीक करने में मददगार रहती है। ये दवाई केवल दर्द में ही नहीं दी जाती है, ये डाइजेशन को भी ठीक करती है। जिन लोगों को डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहती हैं, इंडाइजेशन की शिकायत रहती है, तो ऐसे केस में पेट से संबंधित कुछ परेशानियों में भी ये दवाई दी जा सकती है। पेशेंट को गठिया बाई के दर्द में यानी अर्थराइटिस, रियोमेटिज्म, गाउट के पेन में ये दवाई दी जाती है। पेशेंट के फूड के अब्जॉर्प्शन को ये दवाई बढ़ाती है, यानी पेशेंट के डाइजेशन को सही रखती है। टेंडन्स में अगर इन्फ्लामेशन आ रही है उसको ठीक करती है। साथ ही इस दवाई के जो और यूजेस होते हैं वो किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स में भी होते हैं और हार्ट डिजीज़ में भी ये दवाई दी जाती है। इस दवाई को सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस में भी दिया जाता है। नेक यानी गर्दन में पेशेंट को अगर जकड़न के साथ इन्फ्लामेटरी पेन हो रहा है तो ऐसे केस में दवाई देने से सूजन कम होती है, दर्द कम होता है। ये दवाई ओल्ड एज के पेशेंट में दी जा सकती है, मेल फीमेल दोनों में, जिनको डीजनरेटिव डिसऑर्डर्स हो गए हैं जिसके कारण ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया है। घुटने में ऐसे पेशेंट को हमेशा दर्द रहता है, चलते हुए ज़्यादा महसूस होता है, एग्रावेशन होता है, स्वेलिंग भी कई बार आ जाती है, रेडनेस रहती है। साथ ही पेशेंट को मल्टीपल जॉइंट्स में पेन देखने को मिल रहा है, तो ऐसे केस में ओल्ड एज के ये दवाई देने से काफ़ी मददगार रहती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हार्ट डिजीज़ और किडनी डिजीज़ में भी ये दवाई दी जा सकती है, यानी गुर्दे से संबंधित बीमारियों में और हृदय से संबंधित बीमारियों में भी ये दवाई दी जाती है।
इसके अलावा ये स्किन कंप्लेंट्स यानी चर्म रोगों में भी दी जा सकती है। इसके लिए अगर इनमें से आपको कोई तकलीफ़ है तो होम्योपैथी डॉक्टर से मिले, खुद से इस दवाई का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके लिए आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। इसकी जो पोटेंसी यूज़ की जाती है वो 30 CH और 200 CH और Q power में इसको यूज़ किया जाता है मदर टिंचर फॉर्म में। तो सभी की अलग डोज होती है और डिपेंड करता है कि किस पेशेंट को कौन सी पोटेंसी दी जाएगी और कैसे इसको दिया जाएगा। तो इसके लिए आप डॉक्टर से मिलें या हमसे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank you.